Good morning students, how are you? I hope you are fine. I am Rimna, your maths teacher. बेटा आज हम अपने innings12.2 को ही कंटिन्यू करेंगे और आज हम करेंगे क्वेश्चन नंबर टू से start. Okay, determine if the following ratios form a proportion. अब हमने पता करना कि जो हमें रेशियोज गिवन है इनसे प्रोपोर्शन बन रहा है कि नहीं। बेटा सेम है क्वेश्चन नंबर वन के जैसा, वहाँ पे हमें नंबर गिवन थे, ठीक है। अब यहाँ पे क्या है, प्रोपोर्शन गिवन है और साथ में उनके यूनिट्स भी गिवन है। 0.5 केजी, 0.45 केजी, दोनों के यूनिट सेम है इस जो फर्स्ट रेशियो है, ठीक है। और फिर उसके बाद है रुपीज़ 110, then rupees 99। तो सबसे पहले हमने ये देखना होता है कि जो फर्स्ट रेशियो गिवन है इसके यूनिट्स भी सेम होने चाहिए और जो दूसरी रेशियो गिवन है इन दोनों के यूनिट्स जो है वो सेम होने चाहिए। अब यहाँ पे दोनों के यूनिट्स सेम है, ठीक है, अब यहाँ पे भी सेम है, तो it means यहाँ पे हम अपना फॉर्मूला लगा सकते हैं product of extremes and product of means. अब ये देखो 0.5 केजी, 0.45 केजी, ठीक है। तो अब क्या होगा, मैंने आपको बताया कि इसका और इसका यूनिट सेम है, तो जब हमने इसको सॉल्व करना ये कट गए और इधर इन दोनों रेशो के यूनिट सेम है, ये कट गए, ठीक है। अब हमारे पास सिंपल नंबर बन गए, ये 0.5 is to 0.45, then proportion 110, ये 110 है, then 99। अब हम अपना वही फॉर्मूला लगा देंगे प्रोपोर्शन के लिए, product of extremes and product of means. Extremes पता है ना आपको क्या होती हैं, जो बाहर वाली टर्म्स होती हैं, मीन्स जो दोनों अंदर होती हैं। अब आप जब, जब आप इनको मल्टीप्लाई करोगे 99 को 0.5 से 49.5 और इधर आपके पास आएगा 49.50, तो ये दोनों ही सेम है, इक्वल है। अगर आप यहाँ पे ज़ीरो लगा लोगे डेसिमल के बाद कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। सो it means ये दोनों ही रेशो जो है ये प्रोपोर्शन बना रही हैं। तो बी पार्ट सेम है इसके जैसा। अब मैं सी पार्ट सॉल्व करूँगी। 2 सेंटीमीटर, 34 मिलीमीटर, 1200 ग्राम, 2 के जी 40 ग्राम। अब देखो यहाँ पे सेंटीमीटर है मिलीमीटर, it means हमें पहले इन दोनों जो रेशो हमें गिवन है फर्स्ट रेशो, इन दोनों के यूनिट हमें सेम करने पड़ेंगे। तो सेंटीमीटर का मैं मिलीमीटर बनाऊंगी, कैसे बनाऊंगी, बाय मल्टीप्लाइंग 10, 20 मिलीमीटर, 34 मिलीमीटर। और यहाँ पे 1200 ग्राम इस किलोग्राम के ग्राम बनाएंगे, किलोग्राम के ग्राम के लिए मल्टीप्लाई बाय 1000 आपको बहुत अच्छे से आता है, ठीक है। तो ये बन गया आपका 2000 प्लस 40, 2040। अब ये वाले यूनिट्स इसके इसके साथ कैंसिल और इधर ग्राम के ग्राम के साथ कैंसिल। अब सिंपल नंबर बन गया 20 34 और इधर बन गया 1200 और 2040। वही फॉर्मूला अब मैं बार बार नहीं लिख रही हूँ। Product of extremes 20 into 2040 then 34 into 1200, multiply किया, दोनों का आंसर सेम आया। सो it means ये भी प्रपोर्शन बना रहा है। अगर यहाँ पे आंसर मल्टीप्लाई का कुछ और आता, यहाँ पे कुछ और आता, तो हमारी ये प्रपोर्शन नहीं बननी थी, ठीक है।
Now question number three, first, third and fourth terms of a proportion are 6, 12, 36. Find the second proportion. हमें फर्स्ट, थर्ड और फोर्थ टर्म्स गिवन है, हमने कौन सी प्रपोर्शन फाइंड आउट करनी है? सेकंड। तो हम क्या करेंगे, हमें तो नहीं पता है सेकंड कौन सी, हम ले लेंगे second proportion is equal to x और बस फिर हम वही फॉर्मूला लगाएंगे, product of means and product of extremes. ये देखो मैंने लिख लिया first term, third term and fourth term. Second term हमने ले ली एक्स, बस हम इनको रिप्रेजेंट करेंगे वन टू थ्री फोर, चारों रेशो होती है ना हमारे पास, ठीक है। वन इज टू टू ये प्रपोर्शन का सिंबल हो गया, थ्री इज टू फोर, तो वन क्या है सिक्स, सेकंड हमें पता नहीं है एक्स, थ्री नंबर पे है ट्वेल्व और फोर नंबर पे है थर्टी सिक्स, ठीक है। तो अब हम फिर से वही फॉर्मूला लगाएंगे, product of extremes six into thirty six and product of means x into twelve, ठीक है। तो अब देखो, अब हम इसको कटिंग कर लेंगे। एक्स हमने फाइंड आउट करना है, जो मल्टीप्लाई ट्वेल्व है इसको हम शिफ्ट करेंगे दूसरी साइड, ट्वेल्व थ्री द थर्टी सिक्स, सिक्स थ्री ज़ एटीन, सो इट मीन्स जो आपके पास सेकेंड टर्म आई वो कितनी आएगी, eighteen. Okay, now question number four, A map has been drawn to the scale of 5 millimeter to 15 kilometer. एक हमने मैप ड्रॉ किया है जिसपे हमने स्केल ये ली है 5 millimetre to 15 kilometre. What is the distance between the two places shown 7.3 millimetre apart on the map? तो हमने डिस्टेंस फाइंड आउट करना है। अगर जो टू प्लेसेस हैं उनके बीच का जो डिस्टेंस है वो कितना है, 7.3 मिलीमीटर, ठीक है। देखो बेटा इसको भी हमने ऐसे लिख लिया, one ratio two then proportion three is to four. अब मिलीमीटर के साथ हमने मिलीमीटर लेना है, ठीक है, फाइव मिलीमीटर और दूसरी रेशो हम बनाएंगे सेवन पॉइंट थ्री मिलीमीटर के साथ, देन फिफ्टीन किलोमीटर और दूसरा डिस्टेंस हमने फाइंड आउट करना है, ठीक है। अब देखो इन इसके और इसके यूनिट सेम है ना, ये कट जाएंगे और यहाँ पे किलोमीटर और किलोमीटर, हमें पता है कि हमने डिस्टेंस फाइंड आउट करना है, इट मीन्स ये किलोमीटर में आएगा। अब आप फॉर्मूला लगाइए five into x seven point three into fifteen, x find करना है, फाइव इधर डिवाइड में चला जाएगा, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन। अब थ्री को सेवन पॉइंट थ्री से मल्टीप्लाई करोगे, you will get the answer. तो बेटा अब आपने अपनी फेयर नोटबुक में क्वेश्चन नंबर फोर तक कंप्लीट करना है। ओके देन बाय बेटा, टेक केयर।